मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम जानेंगे कि वैराग्य क्या है। वैराग्य माना शरीर मिट्टी, संसार असार, यानी कि वस्तुओं, साधनों, वैभवों से दूर जाना नहीं, बल्कि इन सबसे अनासक्त यानी बुद्धि इनमें फंसी हुई ना हो, इसी को हम वैराग्य कहते हैं। कहा भी गया है कि बदन मेरा मिट्टी का, सांसें मेरी उधार, घमंड करूं तो किस बात का, हम सभी हैं यहाँ किराएदार। और परमात्मा महावाक्य भी है, बच्चे ये साधन तुम्हारी साधना में व्यवधान के बजाय सहयोगी बन जाए। तो जो भी हम साधन है हमारे पास, वो हमारी साधना में यानी कि हमारे योग में सहयोगी बन जाए, न कि हमारी बुद्धि उसमें फंसी रहे। जरूरी नहीं कि वैराग्य केवल सन्यासी बनकर ही प्राप्त किया जा सकता है, ऐसा नहीं है। घर गृहस्थ में रहते हुए, प्रवृत्ति मार्ग में रहते हुए हमें जो है बेहद का वैरागी बनना है। आज देखिए, बल्कि आज तो कई सन्यासी पुनः सन्यास लिया, वैराग्य आया और पुनः साधनों के अधीन हो गए। यह केवल दिखावे का, हद का वैराग्य है, न कि मन बुद्धि से बेहद का वैराग्य। अतः अपने परिवार में रहते हुए, प्रवृत्ति मार्ग में रहते हुए लौकिक परिवार का संन्यास नहीं करना है, जबकि परमात्मा हमको कहते हैं कि बेहद का संन्यास परिवार में रहते हुए अपने मन बुद्धि द्वारा करना है। हमें उन साधनों में अपना बुद्धि नहीं फंसानी है, मोह नहीं रखना है। बेहद का संन्यास माना ही है कि जहां प्रवृत्ति में रहते, अर्थात घर गृहस्थ में रहते, सर्व संबंधों से हम बिल्कुल एकदम डिटैच हो जाएं। इसका मतलब ये नहीं कि हमारा प्रेम ना हो उनसे, प्रेम हमारा बहुत रहे, क्योंकि प्रेम आत्मा का गुण है, बस रहे ना तो मोह ना रहे। डिटैचमेंट का मतलब है कि हम उनसे प्रेम तो करते हैं पर हम अटैच नहीं हैं। मोह हमेशा दुख का कारण है, जबकि प्रेम हमेशा सुख का कारण है। हमें अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूर्ण रूप से वहन करना है, उनसे भागना नहीं है। बस बुद्धि एक परमात्मा पर लगानी है। इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि तुम जो है एकाग्रचित हो, यानी कि बुद्धि जो है जब हम परमात्मा पर एकाग्र करेंगे तो हर कर्म करते हमें स्वतः ही परमात्मा का स्मरण भी रहेगा और ये भी ध्यान रहेगा कि मैं एक आत्मा उस परम पिता सर्वशक्तिमान की संतान, मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ, मैं उसकी संतान हूँ और इस सृष्टि पर इस शरीर रूपी वस्त्र धारण करके अपना पार्ट बजा रही हूँ। यही सच्चा सच्चा राजयोग भी है, यही कर्मयोग भी है और यही सभी चीज़ों से वैराग्य भी है। वैराग्य हमेशा हमें खुशी प्रदान करता है। लोग सोचते हैं, लोगों का मानना है वैराग्य मतलब कि हमें संसार से कोई दुख हो गया और हम वैराग्य में आ गए। नहीं, वैराग्य का मतलब है कि हम अति इंद्रिय सुख में रहें, इस संसार के सर्व साधनों के होते हुए उनसे डिटैच रहें, उनमें मन बुद्धि ना हो, इसी को वैराग्य कहते हैं। तो वैराग्य एक सुख की अनुभूति है, न कि दुख की अनुभूति। इसलिए वैराग्य हमें हमेशा एक आध्यात्मिकता के पथ पर अग्रसर करता है। और वैरागी मतलब जो है, बेहद का वैरागी जो होता है, उसका मतलब ही है कि आध्यात्मिक व्यक्ति। आध्यात्मिकता हमें बताती है एक परमपिता परमात्मा को याद करना। कहते भी है ना कि religion always divides, whereas spirituality always unites. Thank you, शुक्रिया मेरे दोस्तों। om shanti.